नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। आपके साथ मैं हूं प्रीति दहिया और इस वक्त पूरे देश पर चढ़ा है क्रिकेट फीवर। टीम इंडिया के खिलाड़ियों के गजब है तेवर। दुनिया ने देख लिया रोहित की टीम की ताकत का ट्रेलर, लेकिन अभी बाकी है असली पिक्चर। लास्ट राउंड की लड़ाई, कौन बाहर कौन सिकंदर, विश्व कप के महामुकाबले पर है जिसकी पैनी नजर, उसका ऐलान है कि विश्व कप आएगा घर। इसलिए आज ABP NEWS पर आए हैं क्रिकेट के गब्बर। प्लीज स्वागत कीजिए, स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है शिखर धवन। शिखर, welcome back. ABP में एक बार फिर आपका स्वागत है।
Thank you.
और वर्ल्ड कप जिस तरह से चला है, पूरे देश की शिखर इस वक्त उम्मीदें इतनी ज्यादा बुलंद है कि हम ही वर्ल्ड कप जीत रहे हैं। आप क्या कह रहे हैं?
बिल्कुल, मैं भी बिल्कुल सहमत हूँ जो देश की सोच है एंड जिस तरीके से इंडियन टीम ने खेला है, बहुत कमाल खेल रहे हैं और अ, मेरे को पूरा यकीन है कि भारत इस बारी वर्ल्ड कप उठा के ही जाएगा।
चलिए, तो अब एक नया एक एलिमेंट लेकर आते हैं इस शो में, और वो है कि हम आपको कुछ तस्वीरें यहाँ दिखाने वाले हैं बिग स्क्रीन पर, और उन तस्वीरों को देखकर एक एक करके आएंगी।
हाँ जी। हाँ जी।
पहली चीज जो आपके दिमाग में आती है वो आपको बोलनी है।
हाँ जी।
ये तस्वीर हैरिस राउफ और रोहित, बहुत ज्यादा इन्होंने रन खाए हैं, बहुत पिटाई हुई है।
हाँ जी।
Your thoughts?
देख कहाँ मारा मैंने। <laughs>
<laughs> रोहित के नजरिए से बोल रहे हैं।
रोहित के नज़रिए से।
और ये देखिए न्यूजीलैंड के बॉलर्स लॉकी फर्ग्यूसन कुछ इशारा भी कर रहे हैं,
आ, वो बोल्ट को कह रहे हैं भाई बच के अब सेमीफाइनल में इंडियन टीम आ रही है, देख के जरा।
<laughs> अपना ही ट्विस्ट दे दिया।
<laughs>
ग्लेन मैक्सवेल, इनका क्या मतलब, क्या क्या चल क्या रहा है ग्लेन मैक्सवेल के दिमाग में, और इस सेंचुरी के बाद तो क्या ही होगा।
ये जैसे दिल्ली वाले देख तेरे भाई ने कर दी दिखाया <laughs>
<laughs> बहुत बढ़िया, अगली तस्वीर दिखाइए
है।
इन दोनों को देखकर।
हम्म, सचिन पाजी कह रहे आखिरकार पहुंच ही गया तो विराट शाबाश। <laughs>
<laughs> और शायद एक और आगे ले भी जाएगा जल्द ही।
हाँ, बिल्कुल। वो सचिन पाजी ने वैसे ही ट्वीट किया था और Instagram पे पोस्ट भी डाला था कि भी सचिन पाजी ने तीन सौ पैंसठ दिन वेट किया उस चीज़ को लेके और विराट को यही कहा कि भी तू इतनी देर ना वेट होए और जल्दी से रिकॉर्ड था। बहुत बड़ी आ, बड़ी बात है सचिन पाजी।
One legend to the other, बिल्कुल यही दुआओं का सिलसिला है।
Absolutely.
आ, Surya Kumar Yadav,
Surya Kumar Yadav, sky sky is the limit for this guy and shot को निहार रहा है अपने कि भाई वाह क्या शॉट मारी है।
Next picture.
हाँ भाई मुंह बंद कर ले, मक्खी आ जाएगी मियाँ।
ये चिल्लाते बहुत है क्या, बहुत एक्साइटेड रहते हैं हमेशा। हाँ अपने।
अच्छी एनर्जी है इसकी, क्वाइट वाइब्रेंट एनर्जी एंड बिल्कुल।
<laughs> चलिए एक और तस्वीर, और विकेट देखिए किसका लिया है।
है Babar का राइट वो हम्म, इसमें क्या आएगा?
हाँ। <laughs>
खुशी के मारे वो पागल और रोनाल्डो की तरफ वो अपना सेलिब्रेशन स्टाइल जो करता है, बिल्कुल वो एक जोश दिख रहा है पूरा कि आज तेरा बाप आया।
चलिए। <laughs> ये हुई ना बात है। देखिए बड़ा सोबर शमी बड़ा एंजॉय कर रहे हैं अपना। आई थिंक किसी ना किसी फाइव विकेट हॉल के बाद डिस्प्ले कर रहे हैं।
हाँ जी हाँ।
ऑलरेडी तीन ले चुके हैं इस वर्ल्ड कप में।
शामी कह रहा है बस अब मुझे मेरा बिस्तर दे दो, <laughs> मेरे को सोना है।
बहुत हुआ।
सेटिस्फाइड होके कि हाँ यार हम हो गया, तसल्ली हो गई।
जी परफेक्ट। और
और क्या है यार, गलती से पकड़ ली कैच मैंने यार।
गलती से पकड़ ली कैच मैंने। <laughs> इसको थोड़ा लाउड वॉल्यूम पे लगाइएगा।
यार पता नहीं कैसे खुद इतनी अच्छी कैच पकड़ ली, मैंने सोचा नहीं था।
<laughs> या
बड़ा बड़ा क्यूट पिक्चर दो, वेरी वेरी क्यूट एक्सप्रेशन। और ये हाँ
जड्डू अपने बैटिंग अवतार में
कह रहे कि ये बल्ला नहीं ये तलवार है, मैं राजपूत।
राजपूत। <laughs> नेक्स्ट पिक्चर, ये बड़ा सिग्नेचर स्टाइल है, ये किसकी कॉपी कर रहे हैं जसप्रीत?
हम्म इसकी ये किसकी, ये उसका एक फुटबॉलर का बहुत बड़ा फैन है वो।
हाँ, इन्होंने शायद एडमिट किया था,
हाँ मैं नाम जुल्तान ये वो जो लंबा से है उनका, हाँ आई थिंक कॉन्स्टिपेशन हो गई है।
मुझे भी याद नहीं आ रहा। <laughs> ये एक्सप्रेशन <laughs> Babar आजम।
गैस हो रखी है जरा इन्हें।
<laughs> अ, और कोई तस्वीर है हमारे पास? <laughs> Babar की खिंचाई हो चुकी है। टॉप।
ये कह रहे हैं, रोहित कह रहे हैं मेरे दो अनमोल रतन, <laughs> एक राम तो दूजा लखन।
वाह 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 वाह। <laughs> शिखर, अब एक थोड़ा सा टची टॉपिक है जिस पर मैं आना चाहूँगी, और ये है कि गब्बर को कौन सा दर्द सबसे ज़्यादा आज भी याद आता है? अगर हम बात करें 2015 में जो सेमीफाइनल में हार हुई थी वो, या फिर 2019 में आप चोटिल हो गए थे, आपके अंगूठे पर चोट लगी थी, खुद प्राइम मिनिस्टर मोदी ने आपको उस वक्त विश किया था क्योंकि वो भी जानते थे कि आप टीम के लिए कितने ज़रूरी थे हमारे वर्ल्ड कप चांसेस के लिए, या फिर 2019 के सेमीफाइनल की हार सबसे ज़्यादा दुखी करने वाला लम्हा क्या रहा?
हाँ जी। आई फील 2019 का सेमीफाइनल का हार, क्योंकि हम काफ़ी क्लोज थे और धोनी भाई के रन आउट होने के बाद पूरी एक जैसे देश में मायूसी सी फैल गई थी, उम्मीद थोड़ी कम हो गई थी और सबने वो इमोशंस फील किया एंड या तो वो वो हार मेरे लिए काफ़ी,
बिल्कुल, जिसे कहते हैं ना, बिल्कुल बहुत करीब आकर भी मुंह तक निवाला नहीं जा पाया था।
हाँ जी, नहीं, नहीं जा पाया।
तो 2019 की वो सेमीफाइनल की हार आपको बहुत ज़्यादा चुभती है, लेकिन आपका चोटिल होना, क्या वो भी एक टर्निंग पॉइंट था?
हाँ जी।
क्योंकि अगर आप रहते तो आप, हमें हमें पता है आप कितने कैपेबल प्लेयर हैं, आपकी किस तरह की फॉर्म चल रही थी उस दौरान, तो भी हम वर्ल्ड कप जीत सकते थे।
हम्म। हाँ जी। बिल्कुल, एक एक एक्सपीरियंस प्लेयर का रोल काफ़ी मायने रखता है और मैं काफ़ी मैचेस खेल चुका था, मैं एक्सपीरियंस था और ऑफ कोर्स मेरे रहने से फ़र्क तो पड़ता ही उस चीज़ में, क्योंकि एक रेगुलर ओपनर जब खेलता है और लेफ़्ट एंड राइट हैंड का कॉम्बिनेशन, जैसे ट्रेंट बोल्ट ने काफ़ी शुरू में काफ़ी विकेटें ले ली थी हमारे अगेंस्ट न्यूजीलैंड में, तो अगर मैं वहाँ होता तो उसको एक हमारे लिए और सहूलियत होती कि बी लेफ्ट हैंड तो उसको बॉलिंग में थोड़ा शिफ्ट लाना पड़ता, तो वो एक बड़ा फ़र्क पड़ता है।
हम्म। आपकी चोट 2019 में और 2023 में हार्दिक पांड्या को भी एक बड़े क्रूशियल मोमेंट पर आकर चोट लगी है और चोट हो, चोटिल होना एक ऐसी चीज़ है जो खिलाड़ी के अपने हाथ में नहीं होता, फ्रस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा आती है, लेकिन हार्दिक का ना होना क्या कहीं किसी स्टेज पर जाकर चुभ सकता है?
हाँ जी, नहीं होता। हाँ जी। I feel कि जब शुरू में एक कॉम्बिनेशन चल रहा था तो अगर उस वक्त हार्दिक जाता और कॉम्बिनेशन हम दूसरा ट्राई करते नहीं चल रहा तो ज़्यादा चुपता। I feel कि अब जो कॉम्बिनेशन सेट हो चुका है, क्योंकि हार्दिक वापस भी आता तो भी एक बड़ा सवाल था कि भाई उसको बाहर कौन बैठे, कि खिलाए ना खिलाए, क्योंकि एक कॉम्बिनेशन इतना अच्छा चल रहा है, शामी ने इतना अच्छा परफॉर्म किया है, आ, हमारे सारे बॉलर्स कर रहे हैं।
बाहर कौन बैठेगा? जी जी।
ऑफ कोर्स एक बैटिंग में एक कुशनिंग जो एक रहती है एक ऑलराउंडर की, वो उसकी कमी है, लेकिन इंडिया में मैचेस हैं तो विकेट्स अच्छी होंगी, सेमीफाइनल फाइनल में विकेट अच्छी होगी, तो I feel कि उधर जो हमारा बॉलिंग अटैक है वो ज़्यादा एक जैसे एक्स्ट्रा बॉलर खिला रहे हैं उसका ज़्यादा मायने रहेगा।
हम्म हम्म। हम्म शिखर, बहुत से लोग आपसे सहमत हैं और वो कह रहे हैं कि ये एक तरह से ऐसे ही हो गया जैसे आपदा में आपको अवसर मिल जाए, blessing in disguise.
हाँ जी, Blessing in disguise.
Hardik के चोटिल होने से जिस तरह का अब प्लेइंग 11 का कॉम्बिनेशन है, आपको लगता है ये बेस्ट टीम है आ, हमारे जो वर्ल्ड कप में अपीयरेंस हुई है अब तक?
हाँ जी, बिल्कुल बेस्ट टीम है अभी तक की, और जिस तरीके से क्रिकेट खेली है उन्होंने, जिस तरीके से डोमिनेट किया है कि इवन ओपोनेंट्स जैसे अभी बोल रहे थे कि बॉल में चिप है वो, तो उससे एक खुद से ही मतलब वो चीज़ मुंह से बोल रही है, दूसरे भी तारीफ़ करें चाहे वो ये बात बोल रहे हैं, लेकिन है तो तारीफ़ ही कि भाई इतना अच्छा कर रहे हैं, तो इससे बड़ी कोई बात नहीं हो सकती।
हम्म बिल्कुल।
और मेरे को एकदम से जहन में आया कि जिस तरीके से हमने 2013 में चैम्पियंस ट्रॉफी जीती थी, हमने कोई भी मैच नहीं हारा था, हम पूरा टूर्नामेंट बगैर हारे, एक मैच हारे जीत गए थे, तो वो चीज़ इस वर्ल्ड कप में भी रिपीट होती दिखती है।
हम्म
और बिल्कुल हम, मेरे को बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग है, गट फीलिंग है कि हम वर्ल्ड कप जीतेंगे जीतेंगे।
हम तैयार हैं। <laughs> एक बार फिर से ऐलान गब्बर, विश्व कप आएगा घर। लेकिन खुद गब्बर ने अपने मुंह से कबूल किया है उनके करियर का जो बहुत डिसअपॉइंटिंग लम्हा था, जिसके जिसका मलाल रहेगा कहीं ना कहीं, वो था 2019 के सेमीफाइनल में हारना और जो धोनी के दो रन कम पड़ गए, जो रन आउट हुए, वो वाला रन आउट मेरे ख्याल से हर हिंदुस्तानी को याद रहेगा। सबकी आंखों में आंसू आ गए थे उस वक्त और मैं जैसे कि आपको कह रही थी कि हर हिंदुस्तानी की आंखों में कहीं ना कहीं आंसू थे। उस वक्त टीम में क्या माहौल था?
मैं उस वक्त टीम के साथ नहीं था, पर जितना मैं जानता हूँ सारे सारे उदास थे, एक चिंता थी कि भाई इतना इतने महान प्लेयर रन आउट हो गए हमारे, और बड़े क्रूशियल मोमेंट पे हर एक छोटी सी छोटी चीज़ मैटर करती है वो उस लेवल पे, और सबको पता था कि भाई बहुत बड़ी विकेट गिर गई है।
नहीं थे जी।
अब यहाँ से
क्या आप लोग अब भी जब इकट्ठा होते हैं इस बात के बारे में चर्चा होती है कभी?
नहीं, उस बारे में तो नहीं होती। अब जैसे वर्ल्ड कप चल रहा होगा तो क्या पता उस वक्त वर्ल्ड कप की बातें, क्योंकि पहले की बातें याद ध्यान में आती है, तो उस वक्त टीम में ज़रूर हो रही होगी, बट वैसे मूव ऑन कर जाते हैं हम लाइफ में आगे।
और पूरा विनिंग रिकॉर्ड और एक मोमेंटम को मेंटेन करते हुए जिस तरह से रोहित की टीम आगे बढ़ रही है, काफ़ी सारी पुरानी यादें भी ताज़ा होती हैं।
हाँ जी।
आज के इस शो में ना हमने एक ट्विस्ट के साथ सोचा है कि अपने ऑडियंस से बात करेंगे और शिखर का जो ऐलान है वो आएगा 2019 के रिकैप के साथ।
ओके।
2019 के वर्ल्ड कप में खुद शिखर टीम का हिस्सा थे तो बहुत करीबी से जानते हैं, वो सारे एक्सपीरियंसेस आपने भी अनुभव किए हैं। और अब हम बात कर लेते हैं 2023 के सेमीफाइनल की, जिसमें शिखर आपको पता है कि न्यूजीलैंड का सामना करना होगा इंडिया ने, और न्यूजीलैंड को थोड़ा बोगी टीम कहा जाता है टीम इंडिया की, कि आईसीसी के इवेंट्स में सेमीफाइनल्स या नॉकआउट स्टेजेस में जाकर न्यूजीलैंड हमें बाहर निकाल देती है।
हाँ जी। हम्म हम्म। बात
तो ये जो दो बॉलिंग अटैक आप देख रहे हैं टीम इंडिया के, 2019 में ये सब आपके टीममेट्स थे और 2023 में अब ये हमारे की बॉलर्स हैं जिन्होंने लगातार टीम को जिताया है।
हाँ जी। टीम हाँ जी। की बॉलर्स हैं।
इस बार बॉलर्स ने बड़ा योगदान दिया है जीत में।
बिल्कुल।
तो आप बताइए अटैक इनमें से कौन सा ज्यादा घातक आपको लग रहा है, 2019 वाला स्ट्रॉन्ग था या 23 वाला है?
I feel 2023 वाला स्ट्रॉन्ग है। उसका रीजनिंग ये है कि एक्सपीरियंस है प्लेयर, जैसे बुमराह हो गया तो उसको एक्सपीरियंस है, शामी एक्सपीरियंस है, जड्डू हो गया, कुलदीप हो गया, जडेजा उस वक्त भी था, तो जो चार साल का एक्सपीरियंस है वो बहुत मायने रखता है।
हम्म।
और कुलदीप एक एक्सफैक्टर रोल प्ले कर रहा है, उसकी जो गुगलीज है या वो नॉर्मल फ्लैट ट्रैक पे भी बॉल टर्न कर रहा है, तो इसलिए वो एक जो पार्टनरशिप है वो नहीं होने दे रहा दूसरी टीम की।
हम्म।
Then वो भी स्विंग अच्छी करता था। अभी इधर ये फ़र्क है कि हमारे जितने भी बॉलर्स हैं वो क्या कहते हैं 140 की स्पीड पे डाल रहे हैं, तो पेस बहुत अच्छी है।
हम्म, हम्म।
सिराज का एक्सपेक्टर ये है कि वो कभी बॉल तो अच्छी डाल रहा होता है, बीच में एक ऐसी बॉल डालता है जिस पे विकेट ले जाता वो।
जी।
और शामी का कमाल तो खैर पूरी दुनिया देख ही रही है।
अब उसके साथ सवाल बनता है कि कौन बनेगा विश्व विजेता, यानी कि कौन जीतेगा 2023 का world cup. Team India final तक पहुंचती है तो जाहिर तौर पर दूसरे मैच के जो, जो टीम्स हैं, सेमीफाइनलिस्ट हैं, उनमें से एक से मुकाबला होगा, ऑस्ट्रेलिया या साउथ अफ्रीका। तो फाइनल में किससे भिड़ेगा भारत?
हाँ जी।
शिखर, अगर कहा जाए कि आप पिक कर लीजिए किससे अपनी टीम को फेस कराना है, आप क्या कहेंगे?
हाँ, मैं साउथ अफ्रीका से फेस करवाऊंगा, क्योंकि साउथ अफ्रीका अभी तक कभी वर्ल्ड कप नहीं जीती, तो उन्हों उनकी जो उम्मीद रहेगी, एक उन पे अपना खुद का प्रेशर रहेगा कि हमें करना, हमने आज तक नहीं किया, हम चौकस रहे हैं, तो वो एक एडवांटेज भारत टीम को मिलेगा और वो उसके ऊपर खेल सकती है।
क्यों? लेकिन साउथ अफ्रीका ने जिस तरह से लीग स्टेजेस में इंडिया के सामने घुटने टेक दिए, क्या उससे एक झलक मिलती है कि साउथ अफ्रीका भले ही बाकी टीम्स पर हावी रही हो इस वर्ल्ड कप में, लेकिन इंडिया जो उनसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग टीम सामने आई तो फिर बिखर गए?
हाँ जी। हाँ जी। हाँ बिल्कुल, उसमें एक और चीज़ थी कि उस विकेट पे टर्न भी था, तो विकेट तो इतनी आसान नहीं थी, थोड़ा बॉल रुक रहा था, तो उसमें हमारे बैट्समैन की जो स्किल लेवल था, मेंटल लेवल था, प्रेशर हैंडल करने का था, तो उससे हम आगे बढ़ गए।
हम्म, हम्म।
और इवन मुझे याद है साउथ अफ्रीका के साथ हम दिल्ली में खेल रहे थे, मैं इंडियन टीम को लीड कर रहा था, तब भी हमने उनको उनकी मेन टीम मेन टीम को हरा दिया था, वो भी टर्निंग ट्रैक था। आ, पर जहाँ फाइनल होएगा वहाँ पर अगर टर्न नहीं होता तो then it's a different ball game.
हम्म।
तो वो एक चीज़ तब भी इंडियन टीम का पलड़ा तब भी भारी ही रहेगा।
तो गब्बर का ऐलान आपने सुन लिया है, अगर हम भिड़े साउथ अफ्रीका से तो घर आएगा विश्व कप, लेकिन ऑस्ट्रेलिया से भी सामना हो सकता है और एक ये बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है।
हाँ जी।
ऑस्ट्रेलिया वो टीम है जो हारी हुई बाजी भी जीतना जानती है। 2019 में आपने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो शतक लगाया था, अब हम ये आपसे पूछना चाहते हैं, आपके नज़र में कौन सा ऐसा खिलाड़ी है 2023 में हमारी टीम में जो वो शतक लगा सकता है ऑस्ट्रेलिया के इस अटैक के सामने और प्रेशर सिचुएशन में जीत दिला सकता है?
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। आ, हमारे पुराने घोड़े सारे हैं जी, देखिए शुभमन भी है, रोहित रोहित है, विराट है, श्रेयस ने कमाल की बैटिंग करी है, जो क्या कमाल के छक्के मार रहा है श्रेयस।
एक ऑप्शन तो आपको दे ही रहे हैं, दूसरा ऑप्शन भी सामने आ गया है। जी, श्रेयस। जी।
और आ, मैं तो चाहूँगा कि ऊपर की जो टॉप थ्री प्लेयर हैं वो उनमें से सेंचुरी बने ताकि गेम आसान हो जाए हमारे लोअर लोअर ऑर्डर बैट्समैन के लिए।
लेकिन ये बहुत ज़्यादा सीरियस क्रिकेट टॉक हो गई। अब थोड़ा सा लाइट हार्टेड इस कॉन्वर्सेशन को करते हैं और जहां क्रिकेट क्रिकेटर शिखर धवन मौजूद हो, उनके सोशल मीडिया के बारे में बात ना हो, ऐसा नहीं हो सकता। मैं कुछ चार क्लिप्स प्ले करना चाहती हूँ जो कि आपकी रील्स हैं, आपके वीडियोज़ हैं सोशल मीडिया पर, और उन्हें देखकर आपको मुझे पिक करके बताना है कि आपका फेवरेट कौन सा है।
हाँ जी। हम्म, हाँ जी।
तो चलिए पहले वो चारों वीडियोज़ प्ले कर देते हैं।
ठीक है।
तो शिखर, आपने जो चार अवतार हमें दिखाए, एक में आप अपनी मदर के करीब बैठे हैं उनके लाडले बनकर, एक में आपका धार्मिक अवतार देखने को मिला, एक में आप फनी वीडियोस बना रहे हैं, डबिंग कर रहे हैं उनमें, और ऑफ कोर्स जिम लवर, इतने फिट हैं आप तो जिम से प्यार होना जायज़ है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हम्म, हाँ जी।
फेवरेट इनमें से रूप जो है शिखर का वो कौन सा है? <laughs>
सारे मेरे रूम <laughs> सारी पसंद है मुझे।
लेकिन किस चीज़ पर आप ज़्यादा टाइम देना चाहते हैं या देकर ज़्यादा खुशी मिलती है?
मेरे को फ़नी उसमें ज़्यादा खुशी मिलती है क्योंकि आ, अगर मेरे ज़रिए लोगों को हंसी पहुंचा सकता हूँ तो उससे कोई बड़ी बात नहीं है। और I feel कि आ, मेरे में एक वो काबिलियत है कि मैं सीरियस लाइफ के मोमेंट्स को भी फ़नी मोमेंट्स में ढाल सक ढाल देता हूँ, एंड चाहे वो मेरी पर्सनल लाइफ का हो या प्रोफेशनल लाइफ का हो, आ, तो उस वो एक मेरे को बड़ी अच्छी चीज़ लगती है कि उसको मैं हंसी मजाक में उसको लाइट कैसे बनाया जाता है, माहौल को लाइट कैसे किया जाता है। तो I feel कि वो मेरी एक जो मेरे अंदर आर्ट है, काबिलियत है, मैं उस पर बहुत खुश रहता हूँ उस चीज़ को लेकर।
और हमने देख लिया कि कितना मतलब एक जो फनी एलिमेंट है शिखर के कैरेक्टर का वो भी आपको देखने को मिला। ऑब्वियसली क्रिकेटर तो ये है ही जाने माने, तो जाते जाते गब्बर का ऐलान एक बार फिर से हो जाए, किसकी जीत किसकी हार, इस बार आर या पार भारतीय टीम के लिए?
भारत की जीत सेमीफाइनल में भी और फाइनल में भी, बिल्कुल।
और वो जो आपका ट्रेडमार्क था फाइव।
और थाई और हम पार ही लगेंगे इस बारी, तो इसी बात पे।
<laughs> चलिए, तो इसी के साथ शिखर धवन, थैंक यू, आप एक बार फिर से हमारे साथ जुड़े और हमारे ऑडियंस को आपने इतने अच्छे से समझा भी दिया।
Thank you,
देखिए, क्रिकेट की बारीकियों को एक फनी एलिमेंट के साथ समझना, ये भी एक बड़ी खूबसूरत सा मेलजोल है जो सिर्फ शिखर आपको दे सकते हैं। बहुत शुक्रिया आने के लिए।
thank you.
हम सबकी दुआएं हमारी टीम के साथ हैं और टीम इंडिया देखिए पूरी कोशिश कर रही है कि इस बार वर्ल्ड कप जो घर में आई हुई है ट्रॉफी, बस वो यहाँ रखनी ही है जीत कर। तो हमें लगता है कि हमारी टीम उस राह पर पूरी तरह से सही चल रही है और जीत कर ही मानेंगे हम वर्ल्ड कप।